नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम News Room. आपके साथ मैं हूं अर्शिता। आइए रुख करते हैं मध्य प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर। मध्य प्रदेश के कई जिलों में रविवार दोपहर 12 बजे के बाद भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। इसकी पुष्टि मौसम विभाग ने की है। मौसम विभाग के मुताबिक दोपहर करीब बारह बजकर चौवन मिनट पर धार, barwani, अलीराजपुर में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं, जिसकी तीव्रता 3.0 दर्ज की गई है। इसका हाइपोसेंटर 10 किलोमीटर गहराई पर था। प्रभावित जिलों में barwani, अलीराजपुर, धार के अलावा आसपास के जिले इंदौर, jhabua और खरगोन भी शामिल हैं। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां पर्यावरण संरक्षण की दिशा में सीएम शिवराज सिंह चौहान ने रोज एक पेड़ लगाने का संकल्प लेकर बड़ा कदम उठाया था। 19 फरवरी 2019 को अमरकंटक से सीएम ने इस अभियान की शुरुआत की थी, जिसे आज 2 साल पूरे हो चुके हैं। इन 2 सालों में सीएम ने 2140 पौधे रोपे हैं। डेली प्लांटेशन के 2 साल पूरे होने पर आज सीएम ने भोपाल एयरपोर्ट के पास रामवन में मंत्रियों के साथ सामूहिक पौधारोपण किया। 30 मई 2022 को एयरपोर्ट के पास रामवन की शुरुआत हुई थी। जैव विविधता से परिपूर्ण घना जंगल तैयार हो रहा है। रामवन में 120 प्रजातियों के 1,40,000 पेड़ लगाए जा रहे हैं। रामवन के 16 एकड़ के परिसर में 7 तालाब भी हैं और यह मध्य प्रदेश का पहला मानव निर्मित वन है। देखिए, बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां श्री महाकालेश्वर मंदिर में महाशिवरात्रि का पर्व बहुत ही खास होता है। बाबा महाकाल के दर्शन के लिए देश भर के श्रद्धालु यहां पहुंचते हैं। महाशिवरात्रि पर एक ही दिन में 150 क्विंटल लड्डू प्रसाद की रिकॉर्ड बिक्री से करीब 54 लाख की आय मंदिर समिति को हुई है। महाशिवरात्रि पर्व पर भगवान महाकाल के सानिध्य में रहकर दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं की संख्या ने अब तक के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। श्री महाकालेश्वर मंदिर समिति के प्रशासक संदीप सोनी ने बताया कि शिवरात्रि महापर्व के एक दिन पहले से ही दर्शनार्थियों की संख्या बढ़ गई थी। शुक्रवार को करीब 5 लाख श्रद्धालुओं ने दर्शन किए। वहीं शिवरात्रि पर्व के दिन भी देश भर के करीब 8 लाख श्रद्धालु दर्शन करने यहां पहुंचे थे। दोनों ही दिन में दर्शनार्थियों की संख्या का आंकड़ा करीब 13 लाख तक पहुंच गया। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां आज सीएम शिवराज सिंह चौहान ने सभी मंत्रियों के साथ सीएम हाउस में बैठक ली। इस बैठक में सीएम ने विकास यात्रा की समीक्षा की। अलग-अलग जिलों में किए जा रहे नवाचारों के साथ ही सीएम ने मंत्रियों को अपनी कार्यशैली में सुधार करने की भी हिदायत दी है। सीएम ने मंत्रियों से कहा कि फील्ड पर अपनी स्थिति को ठीक रखें, जनता और कार्यकर्ताओं से कम्युनिकेशन गैप ना बने। जल्द ही फिर समीक्षा बैठक की जाएगी। जो भी समस्याएं विकास यात्रा के दौरान जनता की ओर से बताई जा रही हैं, उन्हें चिन्हित करके सुधार करें। परफॉर्मेंस ठीक ना होने पर बदलाव भी किए जाएंगे। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां राजधानी की जीवदया गौशाला में गायों की मौत और उनके शवों पर जमकर सियासत हुई।
जांच में नगर निगम और गौशाला प्रबंधन की खामियां भी सामने आई, लेकिन जिस तरह से गौवंश की मृत देहों से खाल उतारने और हड्डियों को बेचने का मामला सुर्खियों में रहा, उसको लेकर अब गौ संवर्धन बोर्ड ने संत समाज की मांग पर बड़ा निर्णय लिया है। पशुपालन विभाग के जरिए सभी गौशालाओं को दिए गए आदेश में अब मृत गौवंश की खाल उतारने और हड्डियां बेचने पर भी रोक लगाने को कहा गया है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी ही ताजा तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए MP News के साथ।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।